Hindu Undivided Family, क्या आपने कभी इसके बारे में पहले सुना है? Hello and welcome back to this channel Padhaku Log। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे HUF, that is Hindu Undivided Family के बारे में। विद that हम जानेंगे कि HUF company से किस तरह अलग होता है। बहुत सारे एस्पेक्ट्स होते हैं जो दोनों में देखने पड़ते हैं और वो सारे के सारे हमने डिस्कस किए हैं इसी एक पर्टिकुलर वीडियो में। सो, इस वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि ये पूरी जानकारी आप तक पहुंच सके।
Company और HUF का डिफरेंस समझने से पहले हमें HUF के बारे में पता होना चाहिए कि ये होता क्या है। HUF stands for Hindu Undivided Family. ये एक बिजनेस करने का तरीका होता है। इसके बारे में ज़्यादा डिटेल्स मैंने ऑलरेडी एक वीडियो में कवर की हुई है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। डिफरेंसेस में फर्स्ट पॉइंट है members का, कि company में किस प्रकार के members होते हैं और HUF में किस प्रकार के members होते हैं। देखिए, HUF मतलब एक फैमिली बिजनेस, मतलब इसमें कौन होते हैं, सिर्फ और सिर्फ फैमिली के लोग होते हैं। अब मोटा-मोटा देखा जाए तो एक फैमिली में एक ही प्रकार के लोग होते हैं, उनके रिचुअल सेम होते हैं, उनका कल्चर सेम होता है, उनका बैकग्राउंड सेम होता है। तो काइंड ऑफ हम बोल सकते हैं कि HUF में homogenous लोग होते हैं, एक ही वेराइटी के लोग होते हैं। वेयरएज company में तो कोई भी एडमिशन ले सकता है, कोई भी कहीं से भी उठ के company का पार्ट बन सकता है, ऑनर बन सकता है, डायरेक्टर बन सकता है। अब उसके लिए उन्हें रिश्तेदार या फिर फैमिली मेंबर होना तो कोई कंपल्शन नहीं है। So as a result of which company के जो members होते हैं वो heterogeneous होते हैं, मतलब डाइवर्स नेचर के, वेरिड नेचर के होते हैं, अलग-अलग प्रकार के होते हैं। वेयरएज HUF में homogenous एक ही प्रकार के लोग होते हैं। सेकेंड डिफरेंस की बात करें तो that is sole authority. HUF का कर्ता धर्ता होता है ये इंसान जिसको हम कर्ता के नाम से जानते हैं। ये यूजुअली फैमिली का एल्डेस्ट मेंबर होता है और सारी डिसीजन मेकिंग ये खुद से करते हैं। जैसे कि एक फैमिली में जब भी कुछ बड़ा डिसाइड करना हो, मेजर डिसाइड करना हो, तो कैसे ग्रैंड पेरेंट्स आ जाते हैं, वो बोलते हैं हमारे अकॉर्डिंग चलिए, हम जो बोलेंगे वही होगा। पेरेंट्स भी एक्सेप्ट करते हैं क्योंकि वो उनके भी पेरेंट्स होते हैं। तो बिल्कुल HUF में भी ऐसा ही होता है। जो एल्डेस्ट मेंबर होता है जिसको हम कर्ता के नाम से जानते हैं, वही सारी डिसीजन मेकिंग करते हैं, वही सारी की सारी पावर अपने पास होल्ड करके रखते हैं। बाकी जो members होते हैं उनको को पार्टनर्स बोला जाता है, लेकिन उनकी एज सच कोई अथॉरिटी या पावर नहीं होती है।
Company में ऐसा कुछ नहीं है। Company में सब एक बराबर हैं, सबको इक्वल राइट मिलते हैं। आपने जितना पैसा Company में कंट्रीब्यूट किया है उसके अकॉर्डिंग आपको पावर मिल जाएगी। तो HUF में कर्ता सोल अथॉरिटी होते हैं, एकमात्र अथॉरिटी होती है जो सारी डिसीजन मेकिंग करती है। वेयरएज Company में हर एक फैसला सूझबूझ के साथ बहुत सारे लोगों का ओपिनियन लेके किया जाता है। चलिए नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करते हैं जो कि है एडमिशन से रिलेटेड, कि अगर आपको Company में एडमिशन चाहिए तो आपको क्या करना पड़ता है और अगर आपको HUF में एडमिशन चाहिए तो क्या करना पड़ता है। देखिए, एज I said, HUF क्या होता है, एक फैमिली बिजनेस होता है। फैमिली बिजनेस मतलब सिर्फ फैमिली के लोग ही इसको ज्वाइन कर सकते हैं। कोई इंसान फैमिली का हिस्सा कैसे बनेगा? बिल्कुल ऐसे जैसे आपको दिख रहा है। हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली में अगर आपको मेंबर बनना है तो वो आप कर सकते हैं बाय बर्थ या फिर बाय अडॉप्शन। अडॉप्शन का भी रूल है कि कोई आपको अडॉप्ट कर ले तो वो इंसान आपको अपनी HUF में ऐड कर सकता है, अदरवाइज बाय बर्थ तो आप वहाँ पे ऐड हो ही जाएंगे। जैसे मैं एक एग्जाम्पल लूँ मिस्टर अंबानी का। अंबानी सर ने एक बिजनेस खोला, एक HUF खोला। अब उनके जो बच्चे होंगे वो बाय डिफॉल्ट उस फैमिली बिजनेस का हिस्सा बन जाएंगे। अब उनके भी बच्चों के बच्चे जो होंगे वो भी बाय डिफॉल्ट उसका हिस्सा बन जाएंगे। तो यहाँ पे एडमिशन आपको मिलता है उस फैमिली में पैदा होके या उस फैमिली में अडॉप्शन के थ्रू। लेकिन Company में ऐसा कोई केस नहीं चलता। Company बोलती है जो पैसा देगा वो हमारा मेंबर बन जाएगा। ये पैसे के टूवर्ड्स बहुत ज़्यादा लॉयल है, तो कोई भी पैसा फेंकेगा Company का पार्ट बन जाएगा। HUF में ऐसा नहीं होता है। नेक्स्ट पॉइंट है रजिस्ट्रेशन का, कि क्या Company को रजिस्टर कराना पड़ता है और क्या HUF को रजिस्टर कराना पड़ता है। तो उसका आंसर तो हम जानते ही हैं। Company को तो बिना रजिस्ट्रेशन के काम चलता ही नहीं है। जब तक Company अपने आप को ROC के पास रजिस्टर नहीं कराती है तब तक वो एग्जिस्टेंस में नहीं आती है। सो, अगर उसे एग्जिस्टेंस में आना है तो उसे क्या करना पड़ेगा, ROC के पास, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज के पास अपने आप को रजिस्टर कराना पड़ेगा। लेकिन HUF में ऐसा कोई कंपल्शन नहीं है। ओके, सो यहाँ ख़त्म होता है difference between company and HUF।
I hope आपको HUF और Company दोनों के ही डिफरेंसेस के बारे में अच्छे से समझ आ गया है। अगर ऐसा है, लाइक का बटन दबा दीजिए, अपने प्यारे प्यारे कमेंट्स हमें कमेंट सेक्शन में लिख के बता दीजिए। उसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर अभी तक नहीं किया है तो। इंस्टाग्राम, फेसबुक पे हमें फॉलो कर सकते हैं ताकि आप तक इंपॉर्टेंट जानकारी बहुत ही सहूलियत के साथ पहुंच जाए। Thank you so much for watching this video.